राधे राधे। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव है और माता तुलसी को भला हम कैसे भूल सकते हैं, वो तो साक्षात माँ लक्ष्मी का स्वरूप है। और इस दिन तुलसी का पेड़ घरों में लगाने का विशेष विधान है। अगर आपके घर में पहले से पेड़ है तो बहुत अच्छी बात है, आप चाहें तो एक तुलसी का पेड़ पास के किसी मंदिर में भी लगा सकते हैं, अपने घर में लगा सकते हैं। हर सिंगार इस पौधे का भी इस दिन घर में लगाने का विधान है, आप चाहें तो लगाएं। और अपने घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्तों का या फिर अशोक के पत्तों का बंधनवार जरूर लगाइएगा, ये बहुत शुभ होता है। माँ लक्ष्मी के आगमन के लिए ये बहुत शुभ है। वैसे भी भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव है तो अपने घरों को भी सजाना है, कृष्ण जी को भी सजाना है, उन्हें मनाना है। और इनके भोग में तुलसी के दो पत्ते विशेष तौर पर उन्हें अर्पित करना है। लेकिन याद रखिएगा, आज के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और इस तुलसी मैया को शाम के समय आपको खास पूजन करनी है। एक लाल रंग का चुनरी, एक दीपक, थोड़े से पुष्प, एक लोटा जल लेकर आप तुलसी जी के पास आएं। अब यहाँ पे लाल चुनरी तुलसी माँ के, तुलसी जी के जो पेड़ है, छोटा सा चुनरी लीजिएगा, उस पर अच्छे से ढक दें। अब छोटा ही सही पर प्रतीकात्मक रूप से, अगर नहीं है चुनरी आपके पास तो मौली धागा भी बांधने से, लपेटने से काम चल जाएगा। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा पुष्प अर्पित करें और जल पास में ही रखें। अब दीपक जलाकर घी का दिया जलाएंगे। इसमें धागे लाल धागे की होगी बाती, रुई की बाती मत लीजिएगा। और अक्षत थोड़े से लीजिएगा और अक्षत के ऊपर दिया रखिए। और फिर दीपक दिखाने के बाद भगवान से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, जीवन में तमाम जो परेशानियां हैं उन्हें दूर करें। आपकी जो परेशानी है, मनोकामना है, बोलें। अब अगर आप चाहें तो इस दिन तुलसी जी के पास में आप चाहें तो कुछ भोग वगैरह भी लगा सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं है। अब दोनों हाथ जोड़ें और तुलसी जी के चारों तरफ सात परिक्रमा करें और एक मंत्र है उसे बोलते जाएं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। परिक्रमा, सात परिक्रमा होने के बाद प्रणाम करें और फिर वो जो दिया है वहीं पे रहेगा। आप पूजा की थाली और लोटा जो है, लोटे में जल, थोड़े से जल आप दिया के पास थोड़ा सा जल गिरा दें। इसे कहते हैं दिया को शांत करना। अब आप आकर भगवान श्री कृष्ण के जन्म उत्सव की तैयारी करें, क्योंकि रात 12 बजे के बाद उनका जन्म होगा और आप इसीलिए तो पूरे साल इंतज़ार करने के बाद ये घड़ी आई है, तो इस समय का पूरा फ़ायदा उठाएं। और पहले से ही तुलसी पत्ते का इंतज़ाम अगर आपने कर लिया है तो बहुत अच्छी बात, वरना पेड़ के नीचे जो पत्ते गिरे हुए हैं उसे ही धोकर आप प्रसाद में जरूर डालिएगा, चाहे आप माखन मिश्री का ही प्रसाद क्यों ना लगाएं। और एक लोटा जल में दो तुलसी के पत्ते डालकर भगवान श्री कृष्ण के पास जरूर रखें, ये महाप्रसाद है। आप तमाम तरह के भोग नहीं भी अर्पित कर पाते हैं तो सिर्फ यही आपकी मनोकामना को पूर्ण कराएगा।
तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।